नमस्कार दोस्तों, मैं प्राची Sanskriti IAS यूट्यूब चैनल पर आप लोगों का बेहद स्वागत करती हूँ। आप में से कुछ लोगों के मैसेज आ रहे थे कि मैम जैसे जैसे एग्ज़ाम पास आ रहा है तो एंजाइटी बढ़ रही है, तो मैं आपको कुछ ही बातें कहना चाहूँगी। पहली बात तो ये एंजाइटी होना, घबराहट होना और ऐसा लगना कि यार कुछ भी नहीं याद आ रहा है, इतना पढ़ा था मैं सब भूल गया हूँ या भूल गई हूँ, ये बहुत स्वाभाविक है। बैटल की तैयारी चाहे कितने भी वर्षों तक की गई हो, लेकिन जो एक्चुअल युद्ध की स्थिति आती है तो उसमें एक घबराहट होनी तो स्वाभाविक होती है। लेकिन एक ऐड आता है ना, डर के आगे ही जीत है। इस डर को आज ओवरकम कीजिए और फिर जीतते हुए बाहर निकलिए। देखिए जो लोग टॉपर्स बने हुए हैं ना, उनके साथ भी सेम सिचुएशन थी, उनको थोड़ी पता था वो टॉपर बन जाएंगे, तो आपको थोड़ी पता है कि आप कब टॉपर बन जाएं। तो वो लोग भी देखिए डरते थे, उन लोगों को भी लगता था यार तैयारी नहीं है, सिलेबस पूरा नहीं हुआ है। तो इस बात को लेकर चिंता मत कीजिएगा, ये बहुत नेचुरल है। दूसरी मुझे आपसे बात करनी थी कि जो मॉक टेस्ट हैं उनके स्कोर को लेकर कुछ घबराहट है। तो देखिए जो मॉक टेस्ट होते हैं ना, पहली बात तो ये समझ लीजिए इनका पर्पस कभी भी आपके स्कोर को चेक करना नहीं होता है, वो वैसे डिज़ाइन ही नहीं होते हैं। अदरवाइज़ मैं इतने सारे स्टूडेंट्स को जानती हूँ जिनके मॉक टेस्ट में 50-60 नंबर ही आते थे, बट उन्होंने prelims क्वालिफाई किया है। वहीं कुछ ऐसे भी थे जो मॉक टेस्ट में 120 प्लस स्कोर करते थे, बट वो क्वालिफाई नहीं कर पाए prelims को। तो इसका मतलब ये तो सिद्ध होता है ना कि जो मॉक स्कोर है वो ये बात निश्चित नहीं करता है कि आपका एग्ज़ाम होगा या नहीं होगा। तो इसीलिए इसको चाहे कुछ भी आ रहा हो, घबराना एकदम नहीं है। फिर करना क्या है मॉक टेस्ट का, तो देखिए मॉक टेस्ट आपके प्रैक्टिस के लिए होते हैं। टेबल चेयर पे दो घंटे का टाइम लगा के आप टेस्ट पेपर सॉल्व कर रहे हैं, उस एग्जाम जैसी सिचुएशन में माइंड सेट को ले जा रहे हैं, ये पर्पस होता है मॉक टेस्ट का। दूसरा पर्पस होता है आपका रिवीजन बेहतर कराना। आपने मान लीजिए पच्चीस क्वेश्चन सॉल्व किए, पच्चीस में से आपके मान लीजिए पंद्रह सही हो गए, दस आपके गलत हो गए, तो उन जो दस गलत क्वेश्चन है ना उनको जाके रिवाइज कीजिए कि वो आपको क्यों गलत हुए। थोड़ा सोचिए कि आपने ऐसा क्या सोचा था कि आपने उत्तर गलत टिक किया। सोचिए कि वो कैसे ठीक हो सकता था, कौन सा वो तरीका था, कौन सा वो इंटेलिजेंस गेस था जिससे वो आंसर ठीक हो सकता था। इसको अपने अंदर डेवलप कीजिए। और ये जो डेवलप होता है ना, ये देखिए UPSC के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से बहुत अच्छा डेवलप होता है। तो अगर क्वेश्चन आंसर की प्रैक्टिस करनी है तो प्रीवियस ईयर से कीजिएगा। अभी जो समय है तो अगर आपने मॉक टेस्ट लगा लिए हैं तो अब मॉक टेस्ट मत लगाइए, अब UPSC प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को सॉल्व कीजिए। नए नए क्वेश्चंस के पीछे नहीं भागना है, जो पूछा जा चुका है, जो तरीका है UPSC का क्वेश्चंस को फॉर्म करने का, फ्रेम करने का, उनका जो तरीका है क्वेश्चन पेपर में ऑप्शंस में उलझाने का, उनका जो तरीका है कि 50-50 पे आके मामला रुक जाता है, तो उस 50-50 पे कैसे खेला जाए, इन सब चीज़ों को समझने का समय है और मैक्सिमम रिवीजन करने का समय है। तो मॉक टेस्ट को लेके चिंता नहीं करनी है, एंजाइटी को लेके भी घबराना नहीं है कि ये मेरे साथ हो रहा है। सिर्फ पढ़ाई करनी है, रिवीजन करना है, नए मटेरियल के पीछे एकदम नहीं भागने ना, आंखें बंद कर लेनी है नए मटेरियल को देख के, राइट। और जो है ये अपने अंदर एक मंत्र का जाप करते रहिएगा, मेरा हो जाएगा, किसी का हो रहा है नहीं हो रहा है, मेरा हो जाएगा। इस चीज़ को लगातार अपने मन में दिन रात जाप कीजिए, ये आपका एक बीज मंत्र है कि मेरा हो जाएगा, राइट। तो इस चीज़ को ध्यान में रखेंगे तो बहुत आसानी से 5 जून पास आ जाएगा, आप पेपर देकर आएंगे और खुशी-खुशी आएंगे, राइट। अपना 100% दीजिए, रिजल्ट के बारे में सोचना हमारा काम नहीं है, वो रिजल्ट का काम है। हमारा काम रिजल्ट तक पहुंचने की पूरी मेहनत करना है, राइट। तो वही आप कीजिए। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक सूचना है आपके लिए। Sanskriti IAS की ओर से जीएस फाउंडेशन का कोर्स शुरू किया गया है जो कि 30 मई से प्रारंभ हो रहा है। इस कोर्स के बारे में अधिक जानकारी लेने के लिए आप दिए गए नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। आप हमारी Sanskriti IAS की वेबसाइट को भी विजिट कर सकते हैं। इसके अलावा Sanskriti IAS की ऐप को जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है वहाँ से डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो अब देखिए हम शुरुआत करते हैं अपने पहले टॉपिक से, ई वेस्ट, ई कचरा। ये देखिए चर्चा में था, यहाँ पे आया था कि 60% e waste recycling likely by 2023, यानी कि जितना भी ई कचरा हम पैदा कर रहे हैं उसका 60% हम रिसाइकिल कर पाए, ऐसा भी देखिए 2023 में जाके होगा, क्योंकि यहाँ पे बताया गया था draft notification says companies will have to pay environmental compensation for missed target. कुछ ड्राफ्ट गाइडलाइंस की बात हो रही है, जब वो फाइनलाइज होगी तब हम उनके बारे में पढ़ेंगे। अभी हमें बेसिक नॉलेज होनी चाहिए ई कचरे के बारे में। तो सबसे पहले तो यही पता हो कि भाई ई कचरा होता क्या है। तो देखिए जितने भी इलेक्ट्रॉनिक उपकरण होते हैं, हमारा स्मार्टफोन हो सकता है, लैपटॉप हो सकता है, कंप्यूटर हो सकता है, घर का माइक्रोवेव हो सकता है, कैमरा हो सकता है, जब ये सारी चीज़ें यूज़ के लिए नहीं रहती और हम इनको क्या एक तरीके से फेंक देते हैं कि भाई हमारे काम की तो नहीं है, अब ये रद्दी में चल जाएंगे। जैसे न्यूज़पेपर काम के नहीं रहते तो रद्दी में फेंक देते। तो ऐसे ही जब इलेक्ट्रॉनिक्स उपकरण प्रचलन से बाहर हो जाते हैं और उनको हम बाहर निकाल देते हैं तो ई कचरा बन जाते हैं। ये देखिए यहीं पे बताया गया है। तो पुराने इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों का वर्णन करने के लिए ई कचरा टर्म को हम यूज़ करते हैं। देखिए केवल दो व्यापक श्रेणियां, उसके अंतर्गत 21 प्रकार इसमें इसको देखिए क्लासिफाई किया गया है। तो वो कौन सी दो व्यापक श्रेणियां हैं? पहली है सूचना प्रौद्योगिकी और संचार उपकरण। इसके अंदर क्या क्या आता है आपका? सेलफोन, स्मार्टफोन, डेस्कटॉप वाला कंप्यूटर, कंप्यूटर का मॉनिटर, लैपटॉप, सर्किट बोर्ड और हार्ड ड्राइव। फिर देखिए उपभोक्ता इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स आते हैं, जिसके अंदर microwave, heater, remote control, television का रिमोट, ठीक है, बिजली के तार, lamp, smart light, smart watch, ये सब देखिए इसके अंदर आता है। तो these are the मोटे मोटे वाली दो कैटेगरीज, इसके अंदर में 21 वाली और जो है उसको डिवाइड किया गया है, ठीक है।
अब देखिए भारत में कब से कानून है कि भाई ई कचरे का निपटान करना आवश्यक है, क्योंकि होता क्या है, देखिए इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट हमारे लिए इतना कंसर्न क्यों है, क्योंकि इसके अंदर बहुत सारी देखिए मेटल होती हैं, बहुत सारी धातुएँ होती हैं जैसे कैडमियम वगैरह, है ना। तो जब हम इसका ढंग से निपटान नहीं करते हैं तो वो सारी जो धातुएँ हैं वो बेसिकली इन्वायरमेंट में रिलीज हो जाती हैं। इसके अलावा इसको जो निस्तारण करने की एक अनऑर्गेनाइज्ड प्रक्रिया है, जब उसके द्वारा इसका निस्तारण किया जाता है तो बहुत सारी हार्मफुल गैसेस भी इन्वायरमेंट में चली जाती है। तो ये क्या है, हमारे पर्यावरण को प्रभावित करता है बहुत ज़्यादा, और क्योंकि हम लोग पर्यावरण में रहते हैं, हम इसका पार्ट हैं, तो फिर ये हमें भी प्रभावित करता है। तो इसीलिए अगर ई कचरे का एक सुरक्षित निपटान ना हो तो ये हमारे लिए चिंता का एक विषय हो जाता है। और इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए हमारे यहाँ देखिए 2011 से ही कानून लागू है, जो क्या कहता है कि जो विघटन करता होते हैं और जो पुनर्चक्रण करता होते हैं, केवल उनके द्वारा ही ई कचरा इकट्ठा किया जाए। यानी कि ऐसा ना हो कि कोई न्यूज़पेपर की रद्दी लेने वाला आया है, आपने उसको जो है अपना बेच दिया। ये कानून कहता है बेसिकली जो रिसाइकिल करते हैं ई वेस्ट को या फिर जो इनको एक तरीके से निस्तारण करते हैं, केवल उनके द्वारा ई कचरा जो है इकट्ठा किया जाए, क्योंकि इन लोगों के पास ही वो प्रक्रिया है, वो प्रोसेस है जिससे सेफली इनको जो है ठिकाने लगाया जा सके, राइट। इसके बाद देखिए 2017 में जो ई कचरा प्रबंधन नियम 2016 थे, इनको अधिनियमित किया गया था। इसके बाद देखिए जो घरेलू और व्यावसायिक इकाइयों से कचरे को अलग-अलग करना, उसको प्रसंस्करण और निपटान करने के लिए भारत का पहला ई कचरा क्लिनिक ये कहाँ पे खोला गया है? ये देखिए भोपाल मध्य प्रदेश में भी खोला गया है। ये तो हुई कुछ हमारे देश के लेवल पे बात। अब अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर क्या कुछ चल रहा है, तो हमें पता है कि देखिए बेसल एक कन्वेंशन है जो इन सब चीज़ों के बारे में बात करती है। लेकिन ध्यान ये रखिएगा, this is very important for the question statement कि जो बेसल कन्वेंशन है उन्नीस सौ बानवे वाली, मूल रूप से उसमें ई कचरे का उल्लेख नहीं किया गया था। देखिए 1992 की ये बात हो रही है, उस टाइम पे कहाँ सब लोग इतने स्मार्टफोन लैपटॉप वगैरह लेके घूमते थे, ये तो अब होने लग गया जब से टिकटॉक आ गया था, ठीक है, राइट। तो अब देखिए इस बेसल कन्वेंशन में मूल रूप से इस चीज़ का उल्लेख नहीं था, ये आपने ध्यान रखना है। लेकिन फिर बाद में देखिए 2006 में जब इसकी कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज नंबर 8 हुई तो वहां पर एक कचरे के मुद्दे को संबोधित किया गया। तो पहली बार कब बात हुई? कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज नंबर 8 में। फिर उसके बाद देखिए नैरोबी की घोषणा हुई, जो कि कब हुई? जब हमने बेसल कन्वेंशन का कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज 9 किया, और इस कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज 9 के तहत नैरोबी घोषणा को देखिए अपनाया गया, और इसमें कहा गया जो खतरनाक कचरा है उसका जो सीमा के पार आवागमन होता है उस पर देखिए नियंत्रण रखा जाए। तो इसका उद्देश्य जो इलेक्ट्रॉनिक कचरा है उसका पर्यावरण अनुकूल प्रबंधन करने के लिए क्या है, समाधान तैयार करना है। तो दो चीजें याद रखेंगे, एक तो हमारे ई कचरा निपटान वाले नियम भारत के स्तर पर, दूसरा बेसल कन्वेंशन के अंदर जो नैरोबी घोषणा है इसको हम ध्यान रखेंगे। क्वेश्चन बनने की संभावना यहीं से रहती है। अब देखिए ई कचरा कैसे एक समस्या बनता जा रहा है, एक डाटा भी हम देख लेते हैं। जैसे केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण board, central pollution control board जो है वो कह रहा है कि 19-20 में 10 लाख टन, कितना देखिए 10 लाख टन से अधिक ई कचरा उत्पन्न हुआ है, जो 2017-18 के 7 लाख टन से ज़्यादा है, ठीक है। और वहीं जो 2017-18 था उसमें ई कचरा निपटान जो क्षमता थी वो 7.82 थी लाख टन, और ये अभी भी इतनी है, यानी कि क्षमता आपकी निपटान करने की उतनी ही है, लेकिन जो ई कचरा है, इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट है, वो आपका बढ़ता जा रहा है, ई वेस्ट। तो थोड़ा सा हमें क्या है, इनके निपटान की, इनके निस्तारण की और इनको रिसाइकिल करने की जो टेक्नोलॉजीज़ है, प्रक्रियाएं हैं, नियम हैं, उनको थोड़ा सा एडवांस करने की ज़रूरत है। तो देखते हैं ड्राफ्ट गाइडलाइंस में क्या कुछ अभी आगे देखने को मिलेगा। अब चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक की तरफ। विश्व आर्थिक मंच, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम, ये देखिए न्यूज़ में है। क्यों? क्योंकि अभी देखिए जो हमारे केंद्रीय वाणिज्य और उद्योग मंत्री है, उपभोक्ता मामले तथा खाद्य व सार्वजनिक वितरण वाले मंत्री हैं, कपड़ा मंत्री हैं, ठीक है। ये दरअसल 2022 का जो दावोस में विश्व आर्थिक मंच की आप कह सकते हैं एक मीटिंग हो रही है, उसमें इंडिया का जो है नेतृत्व करेंगे। ये देखिए बीसवीं, पचासवीं वर्षगांठ हो रही है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की, और भारत और वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के बीच में जो सहयोग हो रहा है उसके 35 साल पूरे हो रहे हैं। तो कहीं ना कहीं इन दोनों चीज़ों को मिलाकर सेलिब्रेट करने की कोशिश भी टीम इंडिया की तरफ से की जा रही है, जैसे कि मोदी जी कहते हैं। खैर, तो अपने को क्या पता होना चाहिए, विश्व आर्थिक मंच के बारे में बेसिक पता होना चाहिए, और दूसरा इसके द्वारा जो रिपोर्ट्स रिलीज़ की जाती है उन सबके नाम हमें याद हो, ताकि जब एग्जाम में पूछा जाए कि ये रिपोर्ट किसने जारी की है तो हमें पता हो। क्योंकि डब्ल्यू, जो हमारा वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम WEF है, इसकी रिपोर्ट्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। तो देखिए विश्व आर्थिक मंच एक स्विस और गैर लाभकारी, यानी कि आपका कौन सा नॉन प्रॉफिट वाला, ठीक है। तो पहला वर्ड तो आपने ये ध्यान रखना है। और क्या एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन है, इसकी स्थापना कब हुई थी, 1971 में हुई थी, और मुख्यालय देखिए इसका स्विट्जरलैंड जिनेवा में है, राइट। अब इसके बाद देखिए ये जो फोरम है ये क्या कुछ काम करता है, क्या कुछ इसके उद्देश्य है। तो वैश्विक, क्षेत्रीय और औद्योगिक एजेंडे को आकार देने के लिए राजनीतिक, व्यापारिक, सामाजिक और यहाँ तक कि शैक्षणिक क्षेत्र के जो अग्रणी नेतृत्व हैं उनको एक साझा मंच उपलब्ध कराता है। यानी कि बहुत सारे मुद्दों पर बातचीत करने के लिए, जिसमें इकोनॉमिक्स, एजुकेशन, ठीक है, पॉलिटिकल कुछ सिनेरियो, हालांकि इसका जो नेचर है वो पॉलिटिकल कम है और इकोनॉमिक ज़्यादा है, ठीक है। तो जितने भी लीडर्स हैं, आप कह सकते हैं, चाहे वो बड़े-बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट हों, चाहे वो बड़े-बड़े नेता हों, या फिर आप कह सकते हैं कुछ बड़ी बड़ी एनजीओ वगैरह को चलाने वाले लोग हों, उन सबको एक प्लेटफॉर्म दे दिया जाता है कि भाई आप सब लोग बैठ के बात कीजिए और मुद्दों का समाधान निकालने की कोशिश कीजिए, राइट। ये क्या है, एक स्वतंत्र ऑटोनोमस और एक निष्पक्ष संगठन है और जिसका स्वयं का कोई हित नहीं है, नॉन फॉर प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है। अब देखिए ये जो फोरम है ये ज़्यादा फेमस किस लिए है, तो जो स्विट्ज़रलैंड के पूर्वी आल्प्स क्षेत्र में दावोस है, वहाँ पर जनवरी के अंत में हर साल एक बैठक का आयोजन किया जाता है जिसके लिए फेमस है। और इस बार जो इसकी बैठक हुई थी वो देखिए अड़तालीसवीं सालाना बैठक थी। अब मैंने एक वर्ड यूज़ किया पूर्वी आल्प्स क्षेत्र, तो थोड़ा सा मैप में देख लेते हैं। तो देखिए this is Switzerland, यहाँ पे आप देखेंगे तो ये जेनेवा है, यहाँ पे आप देखेंगे तो, तो ज्यूरिच है, और ये आप देखेंगे तो ये क्या है आपका दावोस है। और यहीं पर हर साल जनवरी के एंड में इसकी बैठक होती है, राइट। अब इसके द्वारा कुछ इंपॉर्टेंट रिपोर्ट्स देखिए जारी की जाती हैं, इन नाम को तो बाकायदा याद कर लीजिएगा। तो विश्व लिंग अंतर रिपोर्ट, वैश्विक प्रतिस्पर्धात्मक रिपोर्ट, वैश्विक मानव पूंजी रिपोर्ट, यात्रा और पर्यटन प्रतिस्पर्धात्मक रिपोर्ट, विश्व जोखिम रिपोर्ट और समावेशी विकास और कह सकते हैं आप समावेशी विकास रिपोर्ट बेसिकली, ठीक है। तो ये कुछ नाम है, इनको प्लीज़ ध्यान रख लीजिएगा, एग्जाम में पूछे जाते हैं। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक की तरफ, जो है हमारा क्वाड्रिलेटरल सिक्योरिटी डायलॉग। तो देखिए अभी आपको पता होगा जो प्रधानमंत्री जी हैं वो टोक्यो गए हुए हैं जापान में क्वाड की मीटिंग को अटेंड करने के लिए, और ये जो व्यक्तिगत मीटिंग है इसका दूसरा एडिशन है, या आप कह सकते हैं कि दूसरी बार ऐसा हो रहा है। इससे पहले देखिए सितंबर 2021 में जो अमेरिकी राष्ट्रपति थे उनकी आप कह सकते हैं मेजबानी में पहला व्यक्तिगत शिखर सम्मेलन जो है उसका आयोजन हुआ था। तो ये क्या है, दूसरा व्यक्तिगत शिखर सम्मेलन है। अब देखिए जो क्वाड बनाने का विचार है वो 2007 में पहली बार जो जापानी प्रधानमंत्री थे शिंजो आबे उनके द्वारा रखा गया था। तो इसकी हिस्ट्री के बारे में जानेंगे, लेकिन अभी के लिए इतना समझ लीजिए कि ये जो एक ग्रुपिंग है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो चुकी है और एग्जाम जो आने वाले हैं उसमें इसके पूछे जाने की काफ़ी संभावना है। तो आइए इसके बारे में पढ़ते हैं। देखिए क्वाड क्या है, एक रणनीतिक सुरक्षा वार्ता है, यानी कि आपकी क्या है, एक स्ट्रेटेजिक सिक्योरिटी डायलॉग है, ठीक है। तो ये ध्यान रखना है, जिसमें चार देश शामिल हैं, आपको याद ही है, भारत, ऑस्ट्रेलिया, जापान और संयुक्त राज्य अमेरिका। अब देखिए ये क्या है, एक औपचारिक रणनीतिक स्वाद है, अनौपचारिक यानी कि अभी क्या है इसको फॉर्मल नहीं किया गया, इनफॉर्मली एक स्ट्रैटेजिक डायलॉग ये बेसिकली उसके रूप में काम करता है। तो जिसका उद्देश्य क्या है, मुक्त, साझा और समृद्ध जो है हिंद प्रशांत क्षेत्र को सुनिश्चित करना। दरअसल इंडो पैसिफिक रीजन में चाइना की जो बढ़ती हुई एक्टिविटीज़ है, उसका जो बढ़ता हुआ एग्रेशन है, कहीं ना कहीं उसको काउंटर करने के लिए लाया गया था, लेकिन कभी भी इस ग्रुप ने ऑफिशियली इस बात को स्वीकार नहीं किया है। तो बस जो विशेषज्ञ हैं इंटरनेशनल रिलेशन के, केवल वो इस बात को कहते हैं। और देखकर भी पता चलता है कि इंडो पैसिफिक क्षेत्र में जो चाइना अलग अलग आइलैंड पर अपना कब्जा कर रहा है, जो उसका नाइन डैश लाइन वाला एक अपना विजन है, तो कहीं ना कहीं वो इस एरिया को अपने कब्जे में करना चाहता है। तो क्वाड ने अपना उद्देश्य ही रखा है कि एक ओपन, फ्री, ठीक है, और क्या है, प्रॉस्पेरस एक इंडो पैसिफिक रीजन जो है हमें लेकर आना है। अब मैंने आपको बताया पहली बार 2007 में जो जापान के प्रधानमंत्री द्वारा इसका विचार देखिए रखा गया था, लेकिन ये आगे नहीं बढ़ सका क्योंकि उस टाइम पर चीन के दबाव की वजह से जो ऑस्ट्रेलिया था उसने अपने हाथ पीछे खींच लिए थे, ठीक है। फिर शिंजो आबे ने फिर से हिंद महासागर से पश्चिमी प्रशांत तक समुद्री साझा हितों की सुरक्षा के लिए भारत, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, जापान को शामिल करते हुए एक डेमोक्रेटिक सिक्योरिटी डायमंड की अवधारणा को आगे बढ़ाया, ठीक है। क्योंकि जापान जापान को देखिए चीन का अग्रेशन कहीं ना कहीं फेस करना पड़ रहा है उस एरिया में, तो वो चाहते हैं कि एक ऐसी ग्रुपिंग बना ली जाए इस देश की पावर्स को मिलाते हुए जो इसको काउंटर बैलेंस कर सके। तो आप देखेंगे कहीं ना कहीं ये अगर ऑस्ट्रेलिया है, इंडिया है, ठीक है, यहाँ आप देखेंगे यूएसए है, ये बीच में जापान पड़ता है, तो ये क्या है, चतुर्भुज टाइप का कुछ बना रहा है ना, इसलिए क्वाड इसको आप बोल देते हैं कि एक चतुर्भुजीय क्या है, इसका एक जियो पॉलिटिकल सिनेरियो में दिखाई देता है मैप की लोकेशन पे, ठीक है। तो ये थोड़ा सा समझ गए। अब देखिए 2017 में फिर इन चारों देशों ने हिंद प्रशांत क्षेत्र में जो समुद्री मार्ग हैं वो किसी भी प्रभाव से मुक्त रहें, इसके लिए एक नई रणनीति के साथ क्वाड के गठबंधन का जो है उन्होंने शुरुआत कर दी। कब कर दी? 2017 में। आइडिया कब आ गया था? 2007 में, 10 साल लग गए, राइट। अब देखिए इसका उद्देश्य क्या क्या है। तो देखिए इंडो पैसिफिक रीजन में जो समुद्री रास्ते हैं उनमें आपसी व्यापार जो है आसान हो। हिंद प्रशांत में जो सामरिक समुद्री मार्ग हैं वो किसी भी सैन्य या राजनीतिक प्रभाव से मुक्त रहें। एक नियम आधारित वैश्विक व्यवस्था हो, एक जो वर्ल्ड ऑर्डर है, ठीक है, वो रूल बेस्ड हो, नेविगेशन की स्वतंत्रता हो और व्यापार कैसा हो, देखिए उदार प्रणाली हो। इसके अलावा देखिए जो क्वाड है वो हिंद महा प्रशा, हिंद प्रशांत क्षेत्र के अंदर वैकल्पिक ऋण वित्त पोषण की भी व्यवस्था करने का प्रावधान करता है। This is important, this is a new statement, क्योंकि जनरली हम नहीं पढ़ते इसको, बट इसको भी थोड़ा सा ध्यान रख लीजिएगा, राइट। तो क्वाड के बारे में अभी ये बेसिक जानकारी थी। जैसे ही प्रधानमंत्री जी वापस आ जाएंगे और हमें इसके बारे में कंप्लीट डिटेल मिल जाएगी कि क्या कुछ वहाँ पर फाइनलाइज हुआ है, तो हम इसको ध्यान से पढ़ेंगे। अभी तक जो क्वाड के बारे में एक इंपॉर्टेंट चीज़ पता चली थी वो थी हमारी इंडो पैसिफिक इकोनॉमिक फोरम, ये जो बाइडन की तरफ से प्रपोज किया गया है। तो इसके बारे में हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं पिछली वीडियोस में। आगे जैसे जैसे डेवलपमेंट होगी तो हम इसको तैयार कर लेंगे, राइट। अब हम चलते हैं हमारे फोर्थ टॉपिक की तरफ, आयात शुल्क, ठीक है। तो नाम से ही पता चल रहा है आयात का मतलब क्या है भाई, जो इंपोर्ट्स होते हैं, जो देश के अंदर सामान आ रहा है उस पर कोई चीज़, और शुल्क का मतलब क्या भाई, एक ड्यूटी, एक टैक्स, यानी कि कहीं ना कहीं देश में आयातित जो सामान आ रहा है, ठीक है, इंपोर्ट करके जो चीज़ें आ रही है उन पर एक ड्यूटी, एक टैक्स, टैक्स या एक शुल्क जो है, I am sorry, लगाया जाता है। ठीक है, तो यही है। अब देखिए न्यूज़ में क्या था, सेंटर ने क्या कर दिया है, इंपोर्ट ड्यूटी जो कि क्रूड सनफ्लावर पे थी और सोयाबीन ऑयल पे थी, इसको क्या है स्क्रैप कर दिया है। तो थोड़ा सा कीमतों में राहत जो है दिखाई देगी। तो पढ़ते हैं, आयात शुल्क किसी देश के जो सीमा शुल्क अधिकारी होते हैं उनके द्वारा उत्पादों या सेवाओं के आयात पर इकट्ठा किए जाने को जो है संदर्भित करता है। कोई उत्पाद भी हो सकता है, कोई सर्विस भी हो सकती है, इसको ध्यान रखिएगा। इसको देखिए आयात शुल्क, आयात कर, टैरिफ या सीमा शुल्क के रूप में भी जाना जा सकता है। ये सब वर्ड जो है इंटरचेंजेबली यूज होते हैं। तो देखिए विभिन्न जो देश हैं जब वो फ्री ट्रेड की बात करते हैं, मुक्त व्यापार की बात करते हैं, तो सबसे पहले वो इसी शुल्क को कम करने की बात करते हैं। क्योंकि मान लीजिए जापान से कोई सामान इंडिया में आ रहा है, इंडिया उस पर बहुत ज़्यादा जो है शुल्क लगाते हैं, ड्यूटी लगाते हैं, तो वो सामान महंगा हो जाएगा भारत में, है ना। क्योंकि हम जो फाइनली सामान खरीदते हैं वो तो सारे टैक्स वगैरह जब उस पर लग गए, उसके बाद जो उसकी कीमत निर्धारित हुई उसके बेस पर खरीदते हैं, तो हम उस सामान को फिर खरीदेंगे नहीं, हम ऑल्टरनेट खरीदेंगे, शायद वो भारत में ही जो है आप कह सकते हैं बन रहा हो। तो इसकी वजह से जो दूसरे देश के एक्सपोर्ट होते हैं वो बाधित होते हैं, उनके माल की जो कॉम्पिटिटिवनेस होती है वो थोड़ा सा कम होता है। तो जो देश लोग हैं वो कहते हैं भाई मुक्त व्यापार होना चाहिए, टैरिफ वगैरह शुल्क वगैरह नहीं लगने चाहिए, राइट। अब देखिए व्यवहारिक रूप से कहाँ लगाया जाता है, तो आयात शुल्क तब लगाया जाता है जब आयातित उत्पाद कहाँ देश में प्रवेश करते हैं। ठीक है, जिस टाइम आप एंट्री कर रहे हो इंडिया के अंदर तो उस टाइम पे इंडिया जो है अपना आयातित शुल्क वहां पर लगाएगा। अच्छा, भारत में कौन से कानून से रेगुलेट होता है, तो भारत की जो निर्यात आयात नीति है, इंपोर्ट एक्सपोर्ट पॉलिसी है, इसके अलावा जो विदेश व्यापार विकास और विनिमय अधिनियम 1992 है उसके द्वारा शासित होता है, राइट। अब देखिए कौन सी एडमिनिस्ट्रेटिव बॉडी है, तो देखिए विदेश व्यापार कार्यालय के जो महानिदेशक हैं वो आयात निर्यात की गतिविधियों में शामिल होने वाले प्रत्येक आयात के लिए पंजीकरण को जो है उन्होंने अनिवार्य कर रखा है। जो भी इंपोर्ट होगा उसको आपने रजिस्टर कराना ही पड़ेगा, ठीक है। उसके बाद देखिए जो सीमा शुल्क का निर्धारण होता है तो उसमें क्या क्या चीज़ें होती हैं। एक तो मूल सीमा शुल्क होता है, भाई जब आप सामान लेकर आ रहे हो कहीं से तो एक बेसिक ड्यूटी तो लगेगी लगेगी। इसके अलावा कुछ सेस, कुछ सरप्लस, कुछ सरचार्जेस भी गवर्नमेंट लगाती है, जैसे समाज कल्याण अधिभार, ठीक है, एकीकृत माल और सेवा कर आईजीएसटी लगता है, जीएसटी मुआवजा उपकर लगता है, डंपिंग रोधी शुल्क, कई बार हम कहते हैं ना एंटी डंपिंग ड्यूटी लगाती, तो ये सारी चीज़ें जो है लगती हैं। उसके बाद फाइनली किसी वस्तु के जो है प्राइस डिसाइड होते हैं, राइट। इसको थोड़ा ध्यान रख लीजिएगा। अब हम चलते हैं हमारे आज के लास्ट टॉपिक की तरफ, राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण यानी कि नेशनल हेल्थ अथॉरिटी, ये न्यूज़ में है। तो देखिए Ayushman Bharat health account app जो है रिलॉन्च हुई है और इसको ऐप वही है, काम सब वही है, इसका एक तरीके से नाम चेंज कर दिया गया है, मोर यूज़र फ्रेंडली बना दिया गया है, कुछ इसको इम्प्रूव किया गया है। तो इस ऐप की वजह से ये जो अथॉरिटी है ये देखिए न्यूज़ में है, क्योंकि जो हमारी नेशनल हेल्थ अथॉरिटी है इसकी फ्लैग, इसके अंडर में जो फ्लैगशिप स्कीम है आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन, ये देखिए चल रही है और इन्होंने ही एक जो है Ayushman Bharat health account mobile application को लॉन्च किया है। तो देखिए आयुष्मान भारत हेल्थ अकाउंट, तो कहीं ना कहीं ये आभा साउंड करता है ना, तो इसीलिए इस स्कीम का जो नाम है नया वाला वो कौन सा है, वो देखिए आभा है, ठीक है, ये ध्यान रखना है। तो देखिए स्वास्थ्य प्राधिकरण, राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण ने स्वास्थ्य संबंधी रिकॉर्डों को रखने के लिए आयुष्मान भारत स्वास्थ्य खाता यानी कि आभा मोबाइल ऐप की देखिए शुरुआत की है। और आभा ऐप जो है ये N D H M health records app का ही एक नया रूप है, यानी कि जो हमारी आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन था उसके अंदर हेल्थ रिकॉर्ड्स रखने के लिए हमने जो कुछ शुरू किया था उसी का एक नया जो रूप है वो आभा ऐप है। अब देखिए अभी रिसेंटली हमने पढ़ा भी था कि जो Ayushman Bharat digital health mission है, ठीक है, इसके द्वारा सारे अस्पताल जो मरीज़ हैं इन सबको क्या है डिजिटलाइज करने का विज़न गवर्नमेंट ने रखा है। जैसे मैं हूँ, मुझे कितनी बीमारियाँ रही हैं, क्या-क्या मेरे प्रिस्क्रिप्शन है, मुझे किन चीज़ों से एलर्जी होती है, मैंने किस हॉस्पिटल में दिखाया हुआ है, मुझे क्या सूट करता है, ये सब मेरा क्या है डिजिटली एक जगह रिकॉर्ड हो जाएगा। तो जब मैं किसी डॉक्टर के पास किसी नई चीज़ के ट्रीटमेंट के लिए जाऊंगी तो वो डॉक्टर क्या है डिजिटली उन सारी हिस्ट्री को देख के एक बेटर आप कह सकते हैं डिसीजन ले पाएगा मेरे ट्रीटमेंट के लिए। इसी तरह कई बार हम सर्च करते रह जाते हैं कि यार कौन सा हॉस्पिटल अच्छा है, कहाँ जाएं, किस हॉस्पिटल में कौन से डॉक्टर बैठते हैं, किस चीज़ के वो स्पेशलिस्ट हैं। लेकिन अगर सारे हॉस्पिटल्स को डिजिटलाइज कर दिया जाए, उनकी इन्फॉर्मेशन हमें आराम से मिल जाए और ये पेशेंट एंड डॉक्टर का सारा डिजिटल जो लेखा जोखा है एक ऐप पे हमें मिल जाए आराम से, तो कितना आसान हो जाएगा। तो इसी चीज़ को लेकर सरकार ने आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन देखिए शुरू किया था और इस मिशन की जो आप कह सकते हैं नोडल एजेंसी है वो उन्होंने नेशनल जो हमारी राष्ट्रीय हेल्थ प्राधिकरण, राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण, इसको देखिए रखा है, आधा इंग्लिश आधा हिंदी। खैर अब देखिए जो हमारा एन एच ए है ये क्या है, भारत सरकार का एक शीर्ष निकाय है जो विभिन्न मंत्रालय, विभागों, राज्य सरकार, निजी क्षेत्र, नागरिक समाज संगठनों के तालमेल से आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन के कार्यान्वयन का नेतृत्व कर रहा है। इसके अलावा ये देखिए आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना को भी लागू करता है, राइट, ये आपको पता हो। अब ये आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन ये क्या करेगा, डिजिटल हाईवेज बनाए जाएंगे। जैसे देखिए दिल्ली मेरठ हाईवे बना है, आसान कनेक्टिविटी, ऐसे डिजिटल हाईवे बनाए जाएंगे जो स्वास्थ्य देखभाल इकोसिस्टम के विभिन्न हितधारकों के बीच मौजूद अंतर को पाटने का काम करेगा, ठीक है।
इसके अलावा डेटा, सूचना, बुनियादी ढांचा सेवाओं की व्यापक रेंज के प्रावधानों के माध्यम से विधिवत खुले मानक आधारित डिजिटल प्रणालियों का लाभ उठाते हुए एक सुगम ऑनलाइन मंच का सर्जन किया जाएगा और स्वास्थ्य संबंधित व्यक्तिगत जानकारी की सुरक्षा, गोपनीयता और निजता को भी सुनिश्चित किया जाएगा। मोटे-मोटे तौर पर वही कहा गया है कि सारा डाटा आपका डिजिटली रखा जाएगा ताकि जो है अंतर हो जाता है उसको पाट दिया जाए और साथ में जो इतना सारा डाटा है इसको फिर क्या है, सेफ और सिक्योर भी रखा जाएगा, राइट। तो यहाँ पर देखिए हमारा आज का वीडियो समाप्त होता है। पांच टॉपिक्स हैं, इनको हमने ध्यान से समझा और बहुत अच्छे से पढ़ाई करते रहिए, टेंशन बिल्कुल मत लीजिएगा। मैं आपकी सफलता की प्रार्थना करूंगी और Sanskriti IAS की पूरी टीम की तरफ से आप सभी को धन्यवाद।